नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, फ़िलहाल के टाइम में देखा जाए तो भारत अपनी तीनों की तीनों सेनाओं को मज़बूत करता जा रहा है और भारत अपनी तीनों सेनाओं को दिन प्रतिदिन नए नए हथियार प्रोवाइड करा रहा है। लेकिन भारत के लिए सबसे बड़ी दिक्कत वाली बात एक यह है कि भारत में बड़े बड़े हथियार बनाने वाली सिर्फ़ एक ही कंपनी है और वो है एचएएल। पहले एचएएल इतनी बड़ी कंपनी नहीं थी, लेकिन जब से मेक इन इंडिया शुरू हुआ है, जभी से ही एचएएल पर भर भर कर ऑर्डर आ रहे हैं। और अब एचएएल ये चाहता है कि आने वाले टाइम में एचएएल प्राइवेट कंपनियों के साथ मिलकर काम करे। तो दोस्तों, अब न्यूज़ निकलकर ये सामने आई है कि एचएएल भारतीय वायुसेना को light combat helicopter का पहला बैच देने जा रहा है। और दोस्तों, फ़िलहाल के टाइम में देखा जाए तो भारतीय वायुसेना को पैंसठ light combat helicopter की ज़रूरत है। और अगर हम बात करें थल सेना की तो भारतीय थल सेना को करीब 114 light combat helicopter की ज़रूरत है। और दोस्तों, जो ये एचएएल ने light combat helicopter बनाया है, ये अटैक हेलीकॉप्टर के मामले में सबसे बेहतरीन हेलीकॉप्टर माना जा रहा है। और ये light combat helicopter 12000 फीट तक की ऊंचाई तक उड़ सकता है। लेकिन इस दोस्तों, इस हेलीकॉप्टर में जो सबसे बड़ी दिक्कत निकलकर सामने आ रही है, वो है इसमें भारत अभी तक कोई भी मिसाइल नहीं लगा पाया है। लेकिन अब अनाउंसमेंट कर दिया गया है कि इस light combat helicopter में dhruvastra missile लगने वाली है, जो जिसका टेस्ट आने वाले एक से दो सप्ताह के अंदर हो सकता है। और दोस्तों, ये इतना बेहतरीन अटैक हेलीकॉप्टर है कि इसे खरीदने के लिए सभी के सभी देशों की लाइनें लगी हुई हैं। और दोस्तों, तुर्की ने तो हमारे light combat helicopter के डिज़ाइन की तरह ही अपने हेलीकॉप्टर को बनाने के लिए कोशिश की है। लेकिन दोस्तों, आने वाले टाइम में light combat helicopter M twenty five जो कि रशिया में बना हुआ एक अटैक हेलीकॉप्टर है, इसे रिप्लेस करने वाला है। और दोस्तों, आने वाले टाइम में light combat helicopter Apache helicopter के साथ मिलकर पूरी तरीके से भारतीय सेना की मदद करने वाला है। Thanks for watching this video. Have a good day.